हेलो व्यूअर्स, मैं हूं गोल्डी और Goldie's Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं।
तो इस गर्मियों के सीज़न में आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग सी आम के अचार की रेसिपी। जी फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ पाँच से दस मिनट में बनने वाला बहुत ही इंटरेस्टिंग सा अचार, जिसे आप महीनों तक फटाफट बना करके खा भी सकते हैं और आप इसे लंबे समय तक के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा गाइस। तो गाइस, इस वीडियो को देखने के लिए ना आप स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज का हमारे वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। कुछ टिप्स और ट्रिक्स मैं बताऊंगी अचार बनाने के लिए, और साथ ही में गाइस आप इसे कैसे स्टोर करेंगे ये भी आपको मैं बताऊंगी कि किस तरीके से क्या हमें इसमें ऐड करना है। तो गाइस, आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि जो हमारे बिगनर्स और बैचलर्स है ना, उनके लिए तो बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है। तो आइए शुरू कर लेते हैं।
तो गाइस, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में छोटा सा बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए शुरू करते हैं।
इंस्टेंट आम का अचार बनाने के लिए यहाँ आप देख सकते हैं मैंने ले लिया है तीन कैरी कच्ची वाली, और कुछ इस तरीके से आप कैरी ले सकते हैं। आप चाहें तो जो बहुत ज़्यादा खट्टा होता है ना उस कैरी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बट जो रेगुलर बेसिस पे अचार खाते हैं ना उनके लिए बहुत बेस्ट होता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होता है और इस आम से बहुत अच्छा instant achar बन करके तैयार होता है। और जो बैचलर्स है, बिगनर्स है, उनके लिए आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा खास है, क्योंकि आज का अचार इंस्टेंट होगा, झटपट बन करके तैयार होगा और आम भी हमने ऐसा लिया है जो आपको बारह महीने बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। और अगर आप इस अचार को बहुत ज़्यादा खट्टा बनाना चाहते हैं तो आप इस सीज़न यानी कि मई जून में मिलने वाले आम का इस्तेमाल करिएगा, इससे भी बहुत ही अच्छे अचार बन करके तैयार होते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इस आम से हम कैसे अचार बनाएंगे। तो सबसे पहले मुझे पीलर के थ्रू इन्हें अच्छी तरीके से पील करना है। आप चाहें तो इसे डायरेक्टली छिलके के साथ भी बना सकते हैं, बट जब भी मैं इस तरीके से इंस्टेंट वाला अचार बनाती हूँ ना तो छिलके का इस्तेमाल मैं नहीं करती, उसे निकाल देती हूँ। तो चलिए मैं इसे अच्छी तरीके से पील कर लेती हूँ। तो सबसे पहले मैं टॉप को कट करूँगी और इन्हें अच्छी तरीके से पील कर लूँगी। आपने इस तरीके के आम का जब भी इस्तेमाल किया होगा, आपने देखा होगा कि ये आम का जो छिलका है काफ़ी पतला होता है और मई जून वाला जो आम होता है ना उसका छिलका काफ़ी मोटा होता है। और गाइस, अगर आप कच्चे आम से और भी न्यू न्यू रेसिपीज़ देखना चाहते हैं ना तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए। और आप देख सकते हैं कि एक आम का स्किन मैंने अच्छी तरीके से निकाल लिया है, तो इसी तरीके से सारे आम का स्किन निकाल लेना है। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे पूरे आम का स्किन अच्छी तरीके से निकाल लिया है और मैंने तो आम का स्किन निकाला ही है। अब आप क्या कर सकते हैं, इस आम के स्किन से ना बहुत ही अलग-अलग तरीके का यूज़ कर सकते हैं। जी फ्रेंड्स, अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं ना तो मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए। तो चलिए जल्दी से मैं इंस्टेंट वाला अचार बना लेती हूँ। इंस्टेंट आम का अचार बनाने के लिए मैं सबसे पहले आम को अच्छी तरीके से कट करूँगी। तो यहाँ पर ना मैं इसके बीज को निकाल देती हूँ, इसकी गुठली को। उसके बाद मैं आपको बताऊँगी कि हमें इसे कैसे कट करना है। जो इस आम की गुठली होती है ना बहुत ज़्यादा पतली होती है।
ये देखिए गाइस, है ना बहुत ज़्यादा पतली। तो चलिए अब मैं इस आम को छोटे छोटे क्यूब्स में कट करूँगी। आप चाहें तो इस आम को लंबे पीसेस में कट कर सकते हैं, छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर सकते हैं, बट मैं इसे छोटा ही पीस रखूँगी। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इसे बहुत ज़्यादा छोटे क्यूब्स में रखा है, एकदम परफेक्ट। इसी तरीके से मुझे कट करना है। तो इसी तरीके से मैं सारे आम को अच्छी तरीके से कट कर लूँगी। और ये लीजिए, मैंने यहाँ पे सारे आम को बहुत ही अच्छी तरीके से छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। तो आप चाहें तो इसे थोड़े बड़े पीसेस में भी कट कर सकते हैं, बट मैं इंस्टेंट वाला achar जब भी बनाती हूँ तो इसी तरीके से कट करती हूँ। तो चलिए मैं आपको इसके बेसिक मसाले भी दिखा देती हूँ। तो हम इसमें कौन से बेसिक मसाले डालेंगे जिससे कि हमारा achar क्विकली और इंस्टेंट बन करके तैयार होगा। तो मसालों को भी किस तरीके से हमें भूनना है इंस्टेंट तरीके से, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो मैंने यहाँ पे ले लिया एक छोटा सा मिक्सर जार और अब इस मिक्सर जार में मुझे ऐड करना है सूखे हुए मसाले। सूखे मसाले में मैंने यहाँ पे लिया है दो बड़े चम्मच के करीब धनिया, साबुत धनिया। इसी के साथ साथ मैं इसमें ऐड करूँगी एक छोटा चम्मच के करीब ज़ीरा। हमें इन मसालों को हल्का सा दरदरा पीसना है, ये भी इंस्टेंट तरीका है गाइस। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी दो बड़े चम्मच के करीब सौंफ। सौंफ डालने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और इसी के साथ साथ मुझे इसमें ऐड करना है मेथी दाना। तो मेथी भी मैं आपको बता दूं, जो कुछ इस तरीके से जो मेथी होती है ना, उसे मैं ग्राइंड करके मैंने पहले से ही रख लिया था, क्योंकि मेरे पापा मॉर्निंग में मेथी खाते हैं तो मैं मेथी बना करके रखती हूँ और जो उसका दरदरा वाला पार्ट रहता है ना, वो मैं achar बनाने के लिए यूज़ करती हूँ। तो इसे भी मैंने लिया है एक छोटा चम्मच के करीब, बहुत ज़्यादा नहीं। तो अब मैं इन सभी चीज़ों को हल्का सा दरदरा पीस करके तैयार करूंगी। तो मिक्सर जार का ढक्कन मैंने बंद कर दिया है और इसे दरदरा ग्राइंड करके रेडी कर लेती हूँ। और ये लीजिए, मैंने इसे हल्का सा दरदरा पीस करके तैयार कर लिया है। ये देखिए, कुछ इस तरीके से मसाले को मैं दरदरा पीसना था। तो चलिए जल्दी से achar का मसाला भी बना लेते हैं। achar का मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है एक नॉनस्टिक पैन। आप चाहें तो एल्युमिनियम की कढ़ाई का इस्तेमाल कर लीजिए या जो स्टील की होगी उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अब इस कढ़ाई में मैं ऐड करूँगी मस्टर्ड ऑयल। जब भी आप achar बनाइए कोशिश करिए मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों के तेल का इस्तेमाल करिए। तो मैं इसमें लगभग चार से पाँच बड़े चम्मच के करीब सरसों का तेल ऐड करूँगी। और अब इस गरम ऑयल में मैं सबसे पहले ऐड करने वाली हूँ हींग। तो हींग यहाँ पे आप किसी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। तो लगभग एक चौथाई चम्मच के करीब हमें हींग ऐड कर देना है इसमें। हींग डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी हमारे ग्राइंड किए हुए मसाले जो हमने दरदरे पीस करके तैयार किए थे। इसी के साथ साथ हम इसमें ऐड करेंगे कलौंजी एक छोटा चम्मच के करीब। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसे अनियन सीड्स कहते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे अजवाइन एक छोटा चम्मच के करीब। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी सरसों के दाल। सरसों के दाल जो सरसों को छील करके उसका स्किन निकाल दिया जाता है और उसे दो टुकड़ों में डिवाइड कर दिया जाता है, उसे सरसों के दाल कहते हैं। तो लगभग एक से दो बड़े चम्मच के करीब हम यहाँ पे सरसों के दाल का इस्तेमाल करेंगे।
तो अब मैं इन मसालों को अच्छी तरीके से भूनूँगी। अच्छी तरीके से भूनने का मतलब ये है कि ऑयल अच्छे से गर्म है तो यहाँ पे लो फ्लेम पे मैं इसे सिर्फ 30 सेकेंड के लिए अच्छे से भूनना है ताकि जो मसाले हैं वो हल्के से भून जाए और फ्लेम को हमें ऑफ़ कर देना है। फ्लेम ऑफ है, मसाले भी हमारे अच्छी तरीके से भून गए हैं। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी हल्दी पाउडर एक छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर ऐड करना है। हल्दी पाउडर डालने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो बड़े चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करने के बाद हम इसमें थोड़ी सी तीखी वाली लाल मिर्च ऐड करेंगे, एक से डेढ़ बड़े चम्मच के करीब। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे नमक, सादा नमक हम इसमें ऐड कर रहे हैं लगभग दो से तीन चम्मच के करीब। आप यहाँ पे थोड़ा चाहें तो सेंधा नमक या फिर काला नमक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। फ्लेम को हमने ऑफ कर दिया है, मसाले भी हल्के से भून चुके हैं। तो इन सभी मसालों को जो हमने पाउडर फॉर्म में डाला है उसे भी हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। और जब ये हमारे मसाले और जब हमारे ये मसाले और ऑयल हल्के से ठंडे हो जाएंगे ना, फिर उसके बाद मैं इसमें आम ऐड करूँगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मसाले और ऑयल हल्के से ठंडे हो गए हैं। तो अब हम इन्हें सभी चीज़ों को डाल करके मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया एक बड़ा सा बोल और इस बोल में मैं ऐड करूँगी हमारे बारीक कटे हुए आम। आम हमने आधा डाला है और अब मैं इस पर डालूँगी हमारे मसाले। आधा मसाला हम ऐड करेंगे, फिर से हम इस पर डालेंगे आम और फिर से हम इस पर डालेंगे मसाले। मसालों को डालने के बाद अब मुझे इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और आप चाहें तो इसे तुरंत आज से ही खाना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि मसाले भी पके हैं, आम भी हमारे हल्के से कच्चे हैं, वो भी धीरे-धीरे पक जाएंगे। और अगर आप इस अचार को एक से दो महीने के लिए चलाना चाहते हैं तो ये हमारे अचार एकदम परफेक्ट है, रेडी है। लेकिन अगर आप इस अचार को सालों साल तक स्टोर करना चाहते हैं ना, तो इसका भी मैं आपको तरीका बताऊंगी। आप क्या कर सकते हैं, इसमें थोड़ी सी चीनी डालना है तो डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें थोड़ा सा एप्पल साइडर विनेगर डाल दीजिए, या फिर आप नॉर्मल सफ़ेद सिरका डाल करके इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं। और अगर आप ये भी नहीं करना चाहते हैं तो आप क्या करिए, हल्का सा मस्टर्ड ऑयल लीजिए, गरम करिए और अचार के ऊपर टॉप लेवल तक इसे भर करके रख दीजिए। अचार बिल्कुल नहीं ख़राब होगा गाइस। और थोड़ी सी इसे धूप दिखा दीजिए और हमारे अचार है रेडी हो जाएंगे। बिना धूप के भी अचार बहुत अच्छे बनते हैं, लेकिन अगर आप इसे सालों साल तक स्टोर करना चाहते हैं ना तो धूप दिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये देखिए सभी चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है, अचार भी रेडी है। तो चलिए आप चाहें ना तो इसे एक बर्नी में भर करके रख सकते हैं, मैं आपको इसे बोल में ट्रांसफ़र करके दिखाती हूँ। तो लीजिए गाइस, क्विक और इंस्टेंट वाला हमारा 10 मिनट में बनने वाला अचार बन करके तैयार हो गया है। तो आपने देखा बहुत ज़्यादा सिंपल आज का हमारा अचार बना है।
तो आप इस अचार को पराठे के साथ खा सकते हैं, नान के साथ खा सकते हैं, गर्मा गर्म दाल चावल के साथ खा सकते हैं, यानी आप इसे किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा अचार है जो हमारे बिगनर्स और बैचलर्स हैं उनके लिए भी बेस्ट है। तो गाइस इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में छोटा सा बेल आइकन होगा उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you guys, keep watching Goldie's Kitchen. Bye bye friends, मैं जल्दी मिलूंगी आपके लिए और भी नई नई इंटरेस्टिंग सी रेसिपी लेकर के। तब तक के लिए मैं इसे इंजॉय करती हूँ और आप देखते रहिए Goldie's Kitchen. Bye bye.